नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बीएड प्रवेश परीक्षा 2018 में आए प्रश्न पत्र को पूरी तरह से हल करेंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सारे प्रश्नों को अच्छे से हल करेंगे और उनके बारे में अच्छे से समझ भी लेंगे। तो दोस्तों चलिए देर न लगाते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो घंटे का निशान भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना देर किए हुए बीएड प्रवेश परीक्षा 2018 का हल प्रश्न पत्र। सबसे पहले पहला प्रश्न है, उगते हुए सूरज का देश किसे कहा जाता है? आपको मालूम होना चाहिए, उगते हुए सूरज का देश जापान को कहा जाता है, क्योंकि जापान में ही सूरज की सबसे पहले किरणें पड़ती हैं। किस संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है? तो दोस्तों वो है इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी को। इस इस संविधान संशोधन में क्या हुआ था? मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये तो हुआ अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। बात करें अगर अपने इंडिया में जो शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है तो वो 5 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक एक महीना पहले, और ठीक एक महीने बाद विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई? तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी द्वारा की गई थी। 1699 में वैसाखी वाले दिन आनंदपुर साहिब में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है दोस्तों, समझ गए, इसके बारे में मैंने सब कुछ बता दिया। गोविंद सिंह ने 1699 ईस्वी में आनंदपुर साहिब में की थी। अगला प्रश्न है पांचवा, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये भाखड़ा नांगल परियोजना सतलुज नदी पर स्थित है। ठीक है, भाखड़ा नांगल बांध सतलुज नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं, सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच आता है। इनमें से कोई नहीं, पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होता है, या फिर चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, एनसीटीई क्या है? एनसीटीई क्या है ये आपको बताना है। दोस्तों एनसीटीई है National Council for Teacher Education. Option number A सही है इसका, National Council for Teacher Education. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, जैनवाद के अनुसार कितने तीर्थंकर थे? तो 24 तीर्थंकर थे जैनवाद के अनुसार। पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव और जो आखिरी थे 24वें थे वो महावीर स्वामी थे। ठीक है, तो आठवें का ए ऑप्शन सही है, 24 तीर्थंकर। प्रश्न संख्या नौ, चूना पत्थर परिष्कृतीकरण के बाद परिवर्तित होता है। इसके बाद परिवर्तित क्या होता है? मार्बल आता है। ठीक है, चूना पत्थर का जो कायांतरित परिणाम है वो आपका मार्बल, संगमरमर पत्थर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नाइन का ए सही है। अगला प्रश्न है, एक बैंक शेड्यूल्ड बैंक कहलाता है, इसको आपको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है टेन का डी, शेड्यूल्ड बैंक कब कहलाता है? जब ये आरबीआई एक्ट 1934 की द्वितीय अनुसूची में शामिल होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? एकदम आपको पता होना चाहिए। राज्यसभा में तो सबसे पहले बता दूं 250 सदस्य होते हैं, ठीक है। और इसमें क्या है, 12 सदस्य राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए मनोनीत करता है। याद रखिएगा, राष्ट्रपति 12 सदस्य राज्यसभा के लिए मनोनीत करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, किस क्षेत्र में बुकर पुरस्कार मिलता है या जीता जाता है? तो दोस्तों बुकर पुरस्कार हमेशा कथा साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। 12 का ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, चौथा खंबा संप्रत्यय संदर्भित करता है, किसको करता है ये आपको पता होना चाहिए। ये है प्रेस, जो अखबार, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ये होता है चौथा खंभा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर आपको ये नहीं पता है कि तीन खंभे कौन कौन से होते हैं तो विधायिका, कार्यपालिका तथा न्यायपालिका, इसके तीन स्तंभ होते हैं और चौथा स्तंभ होता है प्रेस यानी मीडिया। आगे बढ़ते हैं, भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारतीय नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। चौदह का ऑप्शन नंबर सी सही है, भारतीय नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, शोभना गुर्टू प्रवर्तक हैं। शोभना गुर्टू प्रवर्तक हैं, ये आपको बताना है। तो ये ठुमरी भारतीय शास्त्रीय शैली ठुमरी के प्रवर्तक हैं। पंद्रह का डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए सोलह का, सौरमंडल के किन ग्रह को निकृष्ट ग्रहों के रूप में जाना जाता है? दोस्तों इसको निकृष्ट ग्रहों के रूप में बुध और शुक्र को कहा जाता है। ये पृथ्वी के सबसे पास होते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, और इन्हें निकृष्ट ग्रहों के रूप में जाना जाता है बुध और शुक्र को। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह, रेटिनॉल का सामान्य नाम क्या है? रेटिनॉल एक वैज्ञानिक नाम है और ये विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। सत्रह का सी सही उत्तर है, आपको याद होना चाहिए, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अठारह, पाक जल डमरू मध्य, ठीक है, ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या अठारह, पाक जल डमरू मध्य किन दो देशों को अलग करता है? तो ये भारत और श्रीलंका को अलग करता है, पाक जल डमरू मध्य, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के विशेषाधिकार निहित हैं? जो निर्वाचन आयोग है ये एक स्वतंत्र संस्था होती है और इसका जो विशेषाधिकार अनुच्छेद 324 के अंतर्गत निहित है, ठीक है। प्रश्न संख्या 19 का डी ऑप्शन सही है, 324 अनुच्छेद। आगे बढ़ते हैं, पोंगल त्योहार कहाँ का है? तो ये पोंगल त्योहार तमिलनाडु का है, 20 का ए ऑप्शन सही है।
प्रश्न संख्या 21, वर्ष 2014 में भारत का कौन सा राज्य उनतीसवां राज्य बना? तो ये 21 का ए ऑप्शन सही है, तेलंगाना। वर्ष 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग होकर ये तेलंगाना बना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जापान की संसद का क्या नाम है? तो जापान की संसद को डाइट कहा जाता है। ठीक है, जापान की संसद को डाइट। 22 का सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 23 की तरफ। ओमान की राजधानी क्या है? ओमान की राजधानी आपको बतानी है। ओमान की राजधानी मस्कट है। 23 का डी ऑप्शन सही है। बिसु कहाँ का, बिहू कहाँ का मुख्य त्योहार है? बिहू एक नृत्य भी है। 24 नंबर इसका सही उत्तर है, बिहू असम का मुख्य त्योहार है। ठीक है, बिहू नामक ये नृत्य भी है। आगे बढ़ते हैं, 24 का सही है ए ऑप्शन। 25 नंबर देखिए, भारत के संविधान के अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन है, ये आपको बताना है। तो ये 25 का जो सही उत्तर है इक्यावन ए। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन है। 25 का बी ऑप्शन नंबर सही है। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? विटामिन सी की कमी से बताना है, ये आपका स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से। ठीक है, इस रोग में क्या होता है? त्वचा में खरोचे, मसूड़े में खून आ जाता है, कमजोरी, थकान, त्वचा पर चकत्ते आ जाते हैं। और अगर बात करें विटामिन सी के प्रमुख स्रोत की, तो आंवला, नींबू और जितने भी खट्टे फल होते हैं वो सब विटामिन सी के प्रमुख स्रोत होते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 27, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी अवधि निर्धारित की गई है? तो प्रश्न संख्या 27 का सही उत्तर है 2016 से 2030 तक ये अवधि निर्धारित की गई है। आगे बढ़ते हैं, कैलाश सत्यार्थी संबंधित हैं। कैलाश सत्यार्थी किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो कैलाश सत्यार्थी बचपन बचाओ आंदोलन से संबंधित है। हमेशा याद रखिएगा, कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार भी दिया जा चुका है। आगे बढ़ते हैं, किसने सन 2016 में भारत का अंतिम पृथक रेल बजट पेश किया था? तो वर्ष 2016 में आपके सुरेश प्रभु जी द्वारा, जो कि तत्कालीन रेल मंत्री थे, उन्होंने ही रेल बजट रेल बजट पेश किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या 30 की तरफ। प्रश्न संख्या 30 है, भारत का राष्ट्रपति बनने से पूर्व श्री रामनाथ कोविंद कहाँ के राज्यपाल थे, ये आपको बताना है। तो दोस्तों ये बिहार के राज्यपाल थे। ठीक है, उनका ये आपके राष्ट्रपति जो हैं ये 2022 तक बने रहेंगे और 2017 को इन्होंने पदभार ग्रहण किया था राष्ट्रपति का, और ये पांच साल तक 2022 तक बने रहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकतीस, फ्रांसीसी क्रांति का सही नारा क्या था, ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या इकतीस, इसका फ्रांसीसी क्रांति का नारा था स्वतंत्रता, समानता, और भ्रातृत्व। ठीक है, इकतीस का ऑप्शन नंबर सी सही है। निम्न में से किस खिलाड़ी ने रियो पैरालंपिक 2016 में ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीता था? बत्तीस का सही उत्तर बताना है। तो बत्तीस का सही उत्तर है डी, मरियप्पन थंगावेलू ने रियो पैरालंपिक्स 2016 में ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीता था। आगे बढ़ते हैं, न्यायमूर्ति दलवीर भंडारी चर्चा में रहे क्योंकि क्यों चर्चा में रहे दलवीर भंडारी, ये आपको बताना है। तो प्रश्न संख्या तैंतीस, इसका सही ऑप्शन है D, international court of justice के लिए वो पुनर्निर्वाचित हुए थे। ठीक है, इनको वहां पर जज बनाया गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चौंतीस, भारत का सर्वाधिक पुराना ग्रंथ कौन सा है? ये आप सबको मालूम है। प्रश्न संख्या चौंतीस, सर्वाधिक पुराना ग्रंथ ऋग्वेद। ठीक है दोस्तों, चौंतीस का सही उत्तर है ऋग्वेद। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किसी प्राणी की ज्ञानेंद्रियां उसे सहायता प्रदान करती है श्वसन, गतिशीलता में, तीव्र वृद्धि में, उद्दीपक के प्रतिक्रिया। तो 35 नंबर का सही उत्तर है उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करने में ज्ञानेंद्रियां उसे सहायता प्रदान करती हैं। 35 का डी ऑप्शन नंबर सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 36, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? आप सबको मालूम होगा, भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है और दुग्ध क्रांति का जनक वर्गीज कुरियन को। 36 का सी ऑप्शन नंबर सही है, स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक माना जाता है। सैंतीस नंबर देखिए, जस्टिन ट्रूडो जिन्होंने फरवरी 2018 में भारत की यात्रा की, वो कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? सैंतीस का सही उत्तर है वो है कनाडा के प्रधानमंत्री हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा नाटक विलियम शेक्सपियर द्वारा नहीं लिखा गया है? तो अड़तीस का सही उत्तर आपको बताना है। विलियम शेक्सपियर द्वारा जूलियस सीजर लिखा गया है, हैमलेट लिखा गया है, एज you like it लिखा गया है, आर्म्स एंड द मैन ये विलियम शेक्सपियर द्वारा ये नहीं लिखा गया है। ठीक है, ये किसके द्वारा लिखा गया? ये जॉर्ज बर्नार्ड शॉ द्वारा लिखा गया है, आर्म्स एंड द मैन. आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनतालीस, राष्ट्रीय प्रतिरक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? ये आपको बताना है। तो ये नई दिल्ली में स्थित है। 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? इसका आपको सही उत्तर बताना है। तो ये जापान में 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, जापान में काफी सालों बाद, करीबन छप्पन सालों बाद यहाँ पर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, इकतालीस नंबर कॉलम को सुमेलित करना है। एक कॉलम में बीमारी दिया है, दूसरी कॉलम में कारण दिया हुआ है। तो जो रिंग वर्म है ये किस लिए होता है? ये फंजाई द्वारा होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए को तीन नंबर से मिलाएंगे, रिंग वर्म फंजाई से होता है, और जो मलेरिया होता है वो प्रोटोजोआ से होता है, और जो कॉलरा होता है वो जीवाणु से होता है, जीवाणु या बैक्टीरिया कह दें। ठीक है, और एनीमिया जो है जो खून की कमी हो जाती है शरीर में, वो लौह तत्व की कमी से होता है। तो जो एनीमिया लौह तत्व की कमी से, रिंगवर्म फंजाई से, मलेरिया प्रोटोजोआ से और कॉलरा बैक्टीरिया से। समझ गए आप? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या बयालीस, राज्य में से निम्न में से कौन सी राज्य हड़प नीति से संबंधित है? आपका ये बताना है। ये आपके गवर्नर के नाम दिए, Lord Ripon, Lord Minto, Lord Curzon, Lord Dalhousie. तो प्रश्न संख्या बाईस, तो राज्य हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या ए, क्या बोलते हैं उत्तराधिकार जिसका नहीं होता उसको अपने राज्य में मिला देते थे अंग्रेज लोग, तो वो किससे संबंधित? लॉर्ड डलहौजी से संबंधित। कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? प्रश्न संख्या तैंतालीस, इनपुट डिवाइस नहीं है ये बताना है आपको। कैमरा, प्रिंटर, कीबोर्ड, माउस, तो सारे तो इनपुट डिवाइस हैं, प्रिंटर है ये आउटपुट डिवाइस है। तो तैंतालीस का बी सही उत्तर। हिंदी फीचर फिल्म पद्मावत किस लेखक की रचना पर आधारित है ये आपको बताना है। तो जो पद्मावत फिल्म है वो मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पर आधारित है। आगे बढ़ते हैं, पैंतालीस नंबर देखिए, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किसने किया था ये आपको बताना है। तो महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। पैंतालीस का डी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या छियालीस, सांख्य दर्शक का प्रतिपादन किसे माना जाता है? तो सांख्य दर्शन का प्रतिपादक कपिल मुनि को माना जाता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। सांख्य दर्शन कपिल मुनि, याद रखिएगा। Poverty and un British rule in India के लेखक कौन है ये आपको बताना है। इसके लेखक दादा भाई नौरोजी हैं। इनको वयोवृद्ध पुरुष भी कहा जाता है, द ओल्ड मैन इनको बोला जाता है। सैतालीस नंबर का सही उत्तर है A, poverty and un British rule in India के लेखक दादा भाई नौरोजी। प्रश्न संख्या अड़तालीस, निम्न में से कौन प्रसिद्ध हिंदी पत्रिका सरस्वती के संपादक रहे हैं? इसका सही उत्तर बताना है। तो सरस्वती के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी रहे हैं, ठीक है, ये इसका सही उत्तर है अड़तालीस का बी ऑप्शन नंबर। मदर पुस्तक किसने लिखी? तो मदर पुस्तक आपको पता होना चाहिए, ये लिखी है मैक्सिम गोर्की ने लिखी है। किसने लिखी है? मैक्सिम गोर्की ने लिखी हुई है। ये एक रूसी लेखक थे, याद रखिएगा। वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है अब, क्योंकि एक बार आ चुका है। मदर पुस्तक मैक्सिम गोर्की ने लिखा हुआ है, ये एक रूसी लेखक हैं। जीएसटी भारत में कब लागू किया गया? इसका सही उत्तर आपको बताना है। एक जुलाई 2017 से जीएसटी लागू किया गया था। ये पूरे देश में एक समान कर इसे बोला जाता है। वस्तु goods and service tax GST इसको बोला जाता है। तो दोस्तों ये थे इस प्रश्न पत्र के शुरुआत के 50 क्वेश्चन। बाकी क्वेश्चन अगले वीडियो में लाने वाला हूं दोस्तों, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान जरूर दबा लीजिए ताकि सारे वीडियोस आपको बिना किसी बाधा के मिलते रहें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।